Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करें। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे जो SCERT की तरफ से ICT की क्लास 6 के लिए बुक है उसका चैप्टर नंबर 5। चैप्टर का नाम है learn to code part 1, learning to create flow chart and programs. तो इस चैप्टर का नाम है कोड, कोडिंग कैसे होती है, उसका पार्ट 1। इस चैप्टर में जो है मेनली बताया गया है कि कैसे फ्लो चार्ट और जो प्रोग्राम्स है वो क्रिएट होते हैं, या ये जो टर्म्स है फ्लो चार्ट और प्रोग्राम्स, इनके बारे में बेसिक बताया गया है। तो देखो, कोडिंग का सीधा सीधा मतलब है कोई भी ऐप, कोई भी प्रोग्राम, कोई भी सॉफ्टवेयर अगर हम अपने कंप्यूटर में चला पा रहे हैं तो ये सिर्फ और सिर्फ इसकी जो है कोडिंग पहले हो रखी है। वो कोडिंग क्या होती है, जो नॉर्मल हमारी इंग्लिश या लैंग्वेज है या मैथमेटिकल सिंबल्स हैं या स्पेशल सिंबल्स हैं, उनका उपयोग करके हम कोड लिखते हैं, जिसको फिर कंप्यूटर क्या करता है, रन करता है। ठीक है, तो इसके सबसे पहले हम एमसीक्यूज़ देख लेते हैं। एमसीक्यूज़ में सबसे पहला आता है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में फ्लो चार्ट क्यों प्रयोग होता है। तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में एक टर्म होती है फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट किस लिए यूज़ होता है? तो देखो, फ्लो मतलब, मतलब चार्ट मतलब आपको पता ही चार्ट जो होता है, और फ्लो मतलब एक तरीके से एक स्टेप बाय स्टेप जो है फ्लो कर रहा है, वो एक चार्ट की फॉर्म में शो होता है। तो इसलिए ये क्या क्यों यूज़ किया जाता है, तो इसका आंसर होगा ए ऑप्शन। वो क्या है, प्रतीकात्मक रूप से एल्गोरिथम को दर्शाने के लिए। जो भी एल्गोरिथम यानी कि जो भी इंस्ट्रक्शंस हम लिखते हैं अपने कंप्यूटर को, जो भी इंस्ट्रक्शंस लिख कर देते हैं उसको प्रतीक के रूप में, सिंबल्स के रूप में जो दर्शाते हैं उसको फ्लो चार्ट बोलते हैं। ठीक है, तो इसलिए ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। सेकंड क्वेश्चन आता है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में एल्गोरिथम क्या है। तो अब ये एल्गोरिथम क्या होती है, तो देखो एल्गोरिथम होती है किसी समस्या को हल करने के लिए निर्देशों का एक सेट। हमारे पास मान लो कोई भी प्रॉब्लम है जो हमें कंप्यूटर से सॉल्व करानी है, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कराने का जो सॉल्यूशन होगा उसके निर्देश होंगे कुछ, और उन वो निर्देश एक सीक्वेंस में एक सेट के तौर पर होते हैं, उसको बोलते हैं हम एल्गोरिथम। ठीक है, जो भी प्रॉब्लम हमें कंप्यूटर से सॉल्व करवानी है उसको हम इंस्ट्रक्शंस की, निर्देशों के फॉर्म में एक सीक्वेंस में लिखते हैं और उस सीक्वेंस को, उस इंस्ट्रक्शंस की उस सीक्वेंस को हम बोलते हैं एल्गोरिथम। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। थर्ड क्वेश्चन अब आता है हमारे पास, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में स्क्रैच का उपयोग करने का उद्देश्य क्या है। तो देखो, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में सबसे जो बेसिक जो कोड लिखने का हमारे पास आज के टाइम पे अवेलेबल है ऐप, वो है स्क्रैच।
तो हम ये स्क्रैच का उपयोग क्यों करते हैं या इससे क्या फ़ायदा होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा इंटरैक्टिव एनिमेशन और गेम बनाने के लिए। अगर आपको इंटरैक्टिव एनिमेशन या कोई इंटरैक्टिव गेम बनाना है तो उसके लिए आप बहुत ईजिली जो है वो कोड आप किसमें लिख सकते हो, स्क्रैच वाली ऐप में, ठीक है। तो इसलिए ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है स्क्रैच में मोशन ब्लॉक्स का उद्देश्य क्या है? तो देखो अब ये जो स्क्रैच ऐप होती है इसमें दो टाइप के ब्लॉक्स होते हैं, मोशन ब्लॉक और एक दूसरा होता है पेन ब्लॉक्स। तो मोशन ब्लॉक का उद्देश्य क्या होगा? तो देखो मोशन मतलब क्या होता है, गति, कोई भी किसी भी प्रकार से चलना, मूवमेंट होना। तो इसलिए इसका क्या, किस लिए यूज़ होगा ये? तो इसका ऑप्शन होगा ए ऑप्शन, स्टेज पर स्प्राइट्स की गति को नियंत्रित करने के लिए। देखो स्क्रैच में ये होता है बैकग्राउंड, उस पर हम वेरियस ऑब्जेक्ट्स जो हैं उनको अगर हमें कोडिंग करके उनका एनिमेशन करना है या कोई गेम बनाना है तो ये ऑब्जेक्ट कहलाती है या ये स्प्राइट कहलाती है। तो इन स्प्राइट्स की अगर गति को, इनकी मूवमेंट को हमें कंट्रोल में रखना है तो उसके लिए हम मोशन ब्लॉक का यूज़ करते हैं। हमें कितना इनका मोशन देना है या कितना ज़्यादा करना है, कितना कम करना है, तो ये सारा हमारा मोशन ब्लॉक्स में आता है। तो इसलिए ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला है स्क्रैच में पेन ब्लॉक्स का उद्देश्य क्या है? तो देखो अभी मैंने आपको बताया था कि दो टाइप के ब्लॉक्स होते हैं स्क्रैच में, मोशन ब्लॉक्स और पेन ब्लॉक्स। तो पेन से आपको समझ में आ रहा है कुछ भी ड्रॉ करना या कुछ भी लिखना, तो इसलिए पेन ब्लॉक का उद्देश्य क्या हो जाएगा स्क्रैच में? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, स्प्राइट्स के चलने पर स्टेज पर रेखाएँ और आकृतियाँ बनाने के लिए। जो अभी मैंने बताया आपको ये ये स्टेज होता है और स्टेज पर ये ऑब्जेक्ट्स अगर होती है तो अगर ये चल रही हैं तो इन इस स्टेज पर अगर कोई रेखाएँ, कोई लाइन खींचनी है आपको या कोई शेप बनानी है, कोई आकृति बनानी, कोई इमेज बनानी है, तो आप कौन से ब्लॉक का इस्तेमाल कर सकते हो? पेन ब्लॉक का, ठीक है। अगला आता है प्रोग्रामिंग भाषा की परिभाषा क्या है? तो प्रोग्रामिंग भाषा या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या हो जाएगी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी क्या है, मनुष्यों द्वारा उपयोग की जाने वाली भाषा जिसमें लिखे हुए निर्देशों को कंप्यूटर निष्पादित कर सकता है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिंपली क्या होती है, जो हम उपयोग करते हैं अपने लिखने के लिए, इंग्लिश वाली भाषा का, मैथ्स के सिंबल्स यूज़ करते हैं या और सिंबल्स हम यूज़ करते हैं, तो उसी में जो है इंस्ट्रक्शंस या निर्देश लिखे जाते हैं और फिर उन इंस्ट्रक्शंस को कंप्यूटर क्या करता है, उस भाषा के को क्या करता है, रन करता है। तो वो हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो जाती है, ठीक है। अब अगला देखते हैं।
कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कंट्रोल ऑफ फ्लो की परिभाषा क्या है? तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कंट्रोल ऑफ फ्लो की फ्लो हो रहा है इंस्ट्रक्शंस का, उनको कंट्रोल करना, तो किस वे में वो फ्लो हो रहा है या कैसे कैसे इंस्ट्रक्शन चलेगी कि पहले भाई ये स्टेप रन होगा, फिर दूसरा रन होगा, फिर तीसरा रन होगा। तो ये जो कंट्रोल ऑफ फ्लो होता है ये एक तरीके से, तो हमें इस कंट्रोल ऑफ फ्लो की परिभाषा बतानी है। तो इसका आंसर हो जाएगा वह क्रम जिसमें किसी प्रोग्राम में निर्देशों का निष्पादन किया जाता है। तो कंट्रोल ऑफ फ्लो मैंने अभी आपको समझाया है, तो ये वो क्रम या ये वो सीक्वेंस हो जाएगी जिसमें हमारे प्रोग्राम की जो इंस्ट्रक्शंस या निर्देश लिखे हुए हैं उनको रन किया जाता है कि भाई पहले ये स्टेप चलेगा, उसके बाद ये स्टेप, फिर ये स्टेप। तो ये कौन देखता है? कंट्रोल ऑफ फ्लो। ठीक है, अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। तो देखो क्वेश्चन आंसर में पहला क्वेश्चन है एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट में क्या अंतर है। तो ये दोनों चीज़ें जो है अभी हमने एमसीक्यूज में भी देखी थी, तो इसका आंसर हम लिखेंगे। एल्गोरिथम क्या होती है? किसी कार्य को पूरा करने के लिए ज़रूरी निर्देशों के सीक्वेंस को एल्गोरिथम कहते हैं। कंप्यूटर में अगर हमें कोई कार्य पूरा करवाना है या कोई प्रॉब्लम सॉल्व करवानी है तो उसके लिए हम कुछ निर्देश या इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं, उसको एक सीक्वेंस में लिखा जाता है। तो वो जो उन इंस्ट्रक्शंस को सीक्वेंस में लिखा जाता है किसी भी प्रॉब्लम के, तो वो कहलाती है एल्गोरिथम। ठीक है, अब दूसरा आता है फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट क्या होता है? फ्लो चार्ट किसी एल्गोरिथम के स्टेप्स को ग्राफ के रूप में दर्शाता है। तो फ्लो चार्ट क्या करता है, वो भी सिंपली जो हम प्रॉब्लम जो भी सॉल्व कर रहे हैं उसको सीक्वेंस में लिख रहे हैं उनके स्टेप्स को, तो उसी उन्हीं स्टेप्स को ये क्या करता है, ग्राफ के रूप में दिखाता है। ठीक है, लिखना लिखी हुई जो तरीका होता है उसमें तो एल्गोरिथम होती है, और जो ग्राफ के रूप में दिखाएगा वो हमारा फ्लो चार्ट होता है। तो जो एल्गोरिथम के स्टेप्स हमारे ग्राफ के रूप में दिखते हैं हमें, वो हमारा फ्लो चार्ट होता है उस एल्गोरिथम का। ठीक है, अगला आता है प्रोग्रामिंग भाषा को परिभाषित करो। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या प्रोग्रामिंग भाषा क्या होती है, तो इसका आंसर हम लिखेंगे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है। कंप्यूटर प्रोग्राम एक विशेष प्रकार की भाषा में लिखे जाते हैं जिसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। हमारे जो कंप्यूटर के प्रोग्राम हैं जिनको आ, हम लिखते हैं, जिससे हमारे जो सॉफ्टवेयर है, ऐप्स है, वो रन हो पाती हैं, चल पाती हैं, तो वो एक विशेष प्रकार की भाषा में लिखे जाते हैं। वो भाषा हमारे इंग्लिश के लेटर्स हो सकते हैं, मैथ्स के सिंबल्स हो सकते हैं, या जो स्पेशल सिंबल्स होते हैं उनका सबका कॉम्बिनेशन करके लिखी जाती है। उस भाषा को ही क्या कहते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या प्रोग्रामिंग भाषा। अगला आता है कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में कंट्रोल फ्लो का क्या कॉन्सेप्ट है। तो देखो अभी हमने control flow flow of control या कंट्रोल फ्लो जो है अभी हमने एमसीक्यूज़ में देखा था तो इसका आंसर हम लिखेंगे। कंट्रोल फ्लो क्या होता है? कंप्यूटर किसी प्रोग्राम के इंस्ट्रक्शंस को जिस क्रम में रन या एग्जीक्यूट करता है उसे कंट्रोल फ्लो कहा जाता है। तो हमारा जो कंप्यूटर है वो मान लीजिए एक प्रोग्राम लिखा है, इसमें हमने स्टेप्स लिखे इस तरीके से वन टू थ्री फोर, तो ये जिस सीक्वेंस में ये हमारा कंप्यूटर इन प्रोग्राम की इंस्ट्रक्शंस को रन करेगा या एग्जीक्यूट करेगा तो उस सीक्वेंस को जो है कंट्रोल करने के लिए जो टर्म यूज़ की जाती है वो होती है कंट्रोल फ्लो। कि जो हमारा प्रोग्राम है वो कैसे किस सीक्वेंस में फ्लो करेगा उसको हम क्या बोलते हैं, कंट्रोल फ्लो। ठीक है, और ये कंट्रोल फ्लो जो है यह तीन तरह का हो सकता है। तो कंट्रोल फ्लो हमारे पास तीन टाइप का हो सकता है। पहला सीक्वेंस कंट्रोल, दूसरा सिलेक्शन कंट्रोल और तीसरा लूप कंट्रोल। तो ये जो कंट्रोल फ्लो है ये कितने टाइप का हो जाएगा, तीन टाइप का। एक है सीक्वेंस कंट्रोल की उसकी सीक्वेंस को कंट्रोल किया जाता है, दूसरा उसके सिलेक्शन को कंट्रोल किया जाता है, तीसरा लूप कंट्रोल। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारे जो चैप्टर फाइव है इसकी एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो, ये एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर समझ में आए होंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।